नमस्कार दोस्तों, MLAji.com पर आपका स्वागत करते हैं उस कार्यक्रम में जिसका नाम है सिर्फ पॉलिटिक्स। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने आठ सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी थी। दो सीटें जो बाकी बची थी उनकी सब तरफ चर्चा है कि वहां से कौन चुनाव लड़ेंगे। अभी कल ही भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश इकाई ने दो नाम फाइनल कर दिए थे, तय कर दिए थे दो नाम, और केवल औपचारिक घोषणा उसकी बाकी रख ली गई थी। वो दो नाम थे रोहतक से deepa malik जो पैरा ओलंपियन हैं, और हिसार से रणबीर गंगवा जो हाल ही में इंडियन नेशनल लोकदल छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं। हालांकि नाम तय करने के बाद भी सियासत शुरू हो गई, विद इन बीजेपी, भाजपा के अंदर अंदर एक नई राजनीति शुरू हो गई और हरियाणा भाजपा के राज्य के दो मंत्री, नेता नहीं हम मंत्री कह रहे हैं, दो मंत्री इसके लिए भाग दौड़ में लग गए कि ये टिकटें उन्हें मिलनी चाहिए थी रोहतक और हिसार की, और वो कल से ही पूरी जोर शोर के साथ अपनी लॉबिंग कर रहे हैं। और रोहतक में एक मंत्री टिकट लेना चाहते हैं जबकि दूसरे मंत्री हिसार में टिकट लेना चाहते हैं। मंत्रियों के नाम का हम खुलासा नहीं करेंगे, हालांकि हमारे सूत्रों ने हमें बता दिया है। फिर भी deepa malik का जो नाम आया है वो उसकी बहुत चर्चा हो रही है, सब और चर्चा हो रही है। deepa malik के बारे में क्यों सोचा भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश इकाई ने? जिस दिन उनको शामिल करवाया गया था भाजपा में, तभी से अटकलें लग रही थी कि उन्हें टिकट दिया जाएगा। deepa malik पैरालंपिक की बहुत ही मशहूर खिलाड़ी हैं, ये आप सब जानते हैं, लेकिन कुछ बातें हैं जो deepa malik को बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली बनाती हैं। 1970 में जन्मी deepa malik मुख्यतः भिवानी की रहने वाली हैं। वो पंजाबी नागपाल परिवार से संबंधित हैं। उनके पिताजी बाल किशन जी नागपाल भिवानी के हैं और सेना से संबंध रहा है। वो सेना में कर्नल थे, अब रिटायर हो चुके हैं। उनके पति भी, जहां वो ब्याही गई हैं deepa malik, जो मलिक उनको सरनेम मिला है वो सोनीपत से मिला है और उनके पति भी सेना में हैं, आज भी सेवारत हैं, सेना में हैं। deepa malik की साधारण ज़िंदगी वो अपनी जी रही थी, लेकिन 1999 में उनके लिए एक बहुत बड़ी घटना हुई। उन्हें फिजिकली एक चैलेंज का सामना करना पड़ा, लेकिन उस चैलेंज को न केवल उन्होंने निभाया बल्कि उस पर विजय प्राप्त की। चैलेंज ये था कि उन्हें स्पाइनल एक ट्यूमर हो गया था, रीढ़ की हड्डी के अंदर एक ट्यूमर हो गया था, और वो बहुत गंभीर बात होती है अगर ये कभी फिजिकली किसी को समस्या ये आ जाए।
लेकिन deepa malik का उसके बाद ऑपरेशन हुआ और जैसे ही ऑपरेशन से वो उभरी, उन्होंने ये फैसला किया कि वो ओलंपिक्स में जाएंगी, पदक जीतेंगी। और तभी से उन्होंने पैरा ओलंपिक जो होती है, जो दिव्यांगों के लिए ओलंपिक्स होती हैं, पूरी दुनिया के देश के जो दिव्यांग लोग हैं उसमें जाते हैं, क्योंकि फिजिकली वो चैलेंज हो गई थी उस ऑपरेशन के बाद, उन्होंने ये तैयारी कर ली और खेलों की दुनिया में कदम रखा। न केवल कदम रखा बल्कि उन्होंने अट्ठावन मेडल देश भर में राष्ट्रीय स्तर पर जीते हैं और अठारह मेडल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जीते हैं। एक मेडल उनका अभी पिछले पैरा ओलंपिक में जो सबसे बड़ा मेडल है, जो भारत की पहली महिला को मिला मेडल है, वो है सिल्वर मेडल। दो खेलों में उनकी महारत है, एक तो शॉर्ट पुट फेंकती हैं जो गोला फेंकने की खेल होती है, और दूसरा वो जेवलियन वो फेंकती है जो आपका भाला होता है, भाला फेंक की जो प्रतियोगिता होती है, दोनों में उनकी महारत है। इसके अलावा वो स्विमिंग में भी बहुत ज़्यादा रुचि लेती हैं और जो मोटरसाइकिलिंग है जो उस पर भी बहुत ज़्यादा वो कंसंट्रेट किए हुए हैं आजकल। इस तरह से वो महिला जो अपने शारीरिक समस्या से जूझ रही थी, एकदम से उभर कर बहुत बड़ी खिलाड़ी बन गई। क्यों बन गई? अपनी will power के कारण बन गई। और मुझे लगता है, मेरा अपना विचार है ये, कि उनकी जो ये will power है उनके सैनिक घराने से आई है। जो उनके पेरेंटल जो घराना था वो भी सैनिक था, और जो आगे ससुराल का घराना था वो भी सैनिक था, और सैनिकों जैसा जज्बा लेकर वो अपने जीवन के मैदान में उस जंग में जूझी और वहाँ से निकलकर आगे बढ़ी। अब वो आ गई हैं राजनीतिक मैदान में, और भारतीय जनता पार्टी ने उनको जब शामिल करवाया था उसके पीछे एंगल ये था कि वो पंजाबी परिवार से आती हैं और जाट परिवार में ब्याही हुई हैं। इस करके जो कॉम्बिनेशन बनता है पंजाबी वर्सेस जाट का, और ये दोनों अगर एक हो जाते हैं तो बहुत बड़ी घटना, राजनीतिक घटना हो सकती है। और इसी घटना को अंजाम देने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने उनका नाम तय कर लिया है और रोहतक से उन्हें उतारा जाना निश्चित हो चुका है। रोहतक में वो जिस तरह से भाजपा की कोशिश है कि कमल इस बार खिलाया जाए, कैसे भी खिलाया जाए, ऐसे में सबसे प्रभावशाली उम्मीदवार deepa malik हो सकती हैं, deepa nagpal malik हो सकती हैं। और भाजपा के लोग तैयारी कर चुके हैं, हालांकि तारपीडो करने की जैसा मैंने आपको बताया कोशिशें शुरू हो गई हैं, इसके बावजूद भी deepa malik पूरे दमखम के साथ मैदान में हैं और अगर वो चुनाव लड़ती हैं तो दीपेंद्र हुड्डा के लिए चुनौती साबित हो सकती हैं। उस भूपेंद्र सिंह हुड्डा के लिए चुनौती साबित हो सकते हैं जो लगातार तीन बार सांसद हैं लोकसभा रोहतक से, और उनके पूरे परिवार का वहां दबदबा रहा है। इससे पहले उनके पिता और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी सांसद रहे हैं और उस जमाने में वो सांसद चुने गए हैं जब जननायक चौधरी देवी लाल की राजनीति बहुत उपान, उफान पर थी।
तब भी द, आ, वो जीत नहीं पाए थे भूपिंदर सिंह हुड्डा से और रोहतक से चुनाव हार गए थे, भूपिंदर सिंह हुड्डा जीते थे तब भी। ऐसे में भी जिसको पार नहीं कर पाया कोई भी, वो हुड्डा परिवार जिसमें मुख्यमंत्री के पिताजी और जो स्वतंत्रता सेनानी थे रणबीर सिंह हुड्डा जी, वो भी सांसद यहाँ से रहे हैं। इस एक तरह से एक राजनीतिक घराने का वर्चस्व है पूरा रोहतक क्षेत्र में। वहाँ पर भाजपा कोशिश कर रही है कि वहाँ कमल खिलाया जाए वहाँ, क्योंकि अभी अभी मेयर के चुनाव में भाजपा को बड़ी अच्छी सफलता मिली है। हालांकि उन्होंने वैश्य समाज से उम्मीदवार खड़ा किया था। वैश्य समाज के इस लोकसभा क्षेत्र में पचास हज़ार के लगभग वोट हैं। इस तरह एससी और बीसी के डेढ़ डेढ़ लाख वोट हैं, पंजाबी समुदाय के सवा दो लाख और ढाई लाख के बीच वोट हैं और सबसे ज़्यादा वोट हैं जाट समाज के जो छः लाख वोट हैं। इसी करके ये चुनौतीपूर्ण बनाता है किसी और के लिए, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का परिवार का जाट जो मतदाता है उस पर पूरा का पूरा होल्ड है अब तक, इसलिए दूसरों के लिए बहुत मुश्किल होता है वहाँ पर चुनाव में खड़े हो पाना भी, क्योंकि लगातार जीत दर जीत दर्द करते गए हैं। और मुख्यमंत्री रहते हुए जिस तरह से भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने वहाँ पे काम किए हैं, जो विकास के काम किए हैं, वो सबको नज़र आते हैं। ऐसे में deepa malik कितना मुकाबला कर पाएगी, क्या कर पाएगी। हालांकि भाजपा भी लबरेज है, पूरे कॉन्फिडेंस में है, लेकिन कहाँ क्या होगा, ये कैसे होगा और कैसे दीपेंद्र को जो हराने की बात इस चुनाव के शुरू से कर रही है भाजपा, उसमें कामयाब होगी या नहीं होगी, आने वाला समय बताएगा। फिलहाल deepa malik सुर्खियों में है। deepa malik का राजनीतिक भविष्य क्या होगा अगले दिनों में तय होगा। आप जुड़े रहिए हमारे साथ, हम आपको बताते रहेंगे हर घटना, बाहर की घटना के अंदर के जो कारण है, जो अंदर क्या हो रहा है और बाहर क्या हो रहा है, सब आपको बताते रहेंगे इस चैनल पर, जिसका नाम है MLAji.com। और आप हमें सब्सक्राइब करके जाइएगा। हमें फेसबुक पर भी आप लाइक कीजिए और ट्विटर पर भी हमें फॉलो कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, जय हिंद।